हेलो साथियों, नमस्कार। मेरा नाम Vimla पाल, मेरे YouTube channel video with Vimla पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, और बताइए आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और कमेंट अवश्य करें। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनसे मेरा यह अनुरोध है कि video को लोगों में शेयर अवश्य करें। दोस्तों, आज हम फिर आए हुए हैं अपने चैनल पर एक नई कहानी के साथ में। तो चलिए हम सुनाते हैं आप लोगों को कहानी। है क्या, एक बार की बात है, किसी गांव में वेद नाम का एक लोहार रहता था। वह लोहार बहुत ही गरीब था, पर जो भी काम करता था उसी से उसके परिवार का खर्च चलता था। एक दिन वह लोहार जब अपने काम पर जाने लगा तब उसने अपनी पत्नी से कहा कि टिफिन में उसको खाना लगा दें। उसकी पत्नी ने एक डिब्बे में उस लोहार के लिए खाना लगा दिया। चलते समय उसने अपनी पत्नी से यह कहा कि आज हो सकता आने में देर हो जाए, और यह कहकर वह निकल पड़ा। वह जा रहा था, रास्ते में एक जंगल पड़ता था। जंगल के बीच से रास्ता थी। जब वह बीच जंगल में पहुंचा तब उसने किसी की आवाज़ सुनी। वह लोहार खड़ा होकर के आवाज़ सुनने लगा। कोई साधु थे जो कि कोई किसी मंत्र का जाप कर रहे थे और बीच-बीच में हंस रहे थे। यह सुन करके वह लोहार थोड़ा और आगे बढ़ा। उसने देखा कि उसी जंगल में एक कुटिया है और वहाँ पर एक साधु महाराज ध्यान लगाए भगवान का मंत्र जाप कर रहे हैं और बीच-बीच में हंस रहे हैं। वह लोहार उन साधु महाराज के पास जाकर पूछता है कि क्या आपको कोई तकलीफ है? मैं आपकी क्या कोई मदद कर सकता हूँ? तब वह साधु महाराज उस लोहार से कहते, हाँ बेटा, आओ, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहा था। जबकि वह लोहार उन साधु महाराज को ना तो कभी देखा था और ना ही उनसे कभी मिला था। साधु महाराज के द्वारा इस तरह से, इस तरह से बोले जाने पर वह लोहार बहुत चौंक गया और जा करके उन साधु महाराज से परेशानी का कारण पूछता है। तब वह साधु महाराज उस लोहार से कहते हैं कि बेटा, मैं कई दिनों से भूखा हूँ, मुझको भूख बहुत जोरों से लगी है, तुम अपने खाने का डिब्बा मुझको दे दो। यह सुनकर के वह लोहार उन साधु महाराज को अपना खाने का डिब्बा पकड़ा देता है। उन साधु महाराज ने उस लोहार का पूरा खाना खा लिया और खाने के बाद में उस लोहार से कहते हैं कि बेटा, मैंने तो तुम्हारा पूरा खाना खा लिया, आज तो तुम ऐसे ही भूखे रह जाओगे। तब वह लोहार बोलता है, नहीं साधु महाराज, कोई बात नहीं है, मैं तो काम पर जा रहा हूँ, वहीं पर कुछ मिल जाएगा तो खा लूँगा। यह सुनकर के साधु महाराज बहुत प्रसन्न हुए और उस लोहार के जाते समय उन्होंने उसको बहुत सारा आशीर्वाद दिया और साथ-साथ यह भी कहा कि यह हथौड़ा है, इसको तुम अपने पास रख लो। तब उस लोहार ने कहा कि नहीं साधु महाराज, इसको आप अपने ही पास रखिए, इसे मैं क्या करूँगा, मेरे पास तो पहले से हथौड़ा है। तब उन साधु महाराज ने उससे कहा कि यह कोई साधारण हथौड़ा नहीं है, यह एक जादुई हथौड़ा है, इसको तुम अपने पास रख लो। यह हथौड़ा मेरे गुरुजी ने मुझे दिया था, आज मैं यह हथौड़ा तुमको दे रहा हूँ, तुम इसको अच्छे कामों में इस्तेमाल करना, कभी इससे बुरे काम मत करना और इससे तुम जो भी काम करोगे तुम्हारे काम जल्दी हो जाएंगे। उसके बाद वह लोहार उस हथौड़े को ले करके वहाँ से चला गया। बाजार में जब वह पहुँचा तब उसने सोचा कि चलो लोहे को पीटने के लिए मैं सबसे पहले इसी हथौड़े का इस्तेमाल करता हूँ। यह सोच करके उस लोहार ने जैसे ही उस लोहे पर चोट की, तुरंत एक ही बार में बहुत सारे बर्तन बन के तैयार हो गए।
उसने दूसरी चीज़ों के लिए जब लोहे पर उस हथौड़े से चोट किया, तब और कई औज़ार बनकर तैयार हो गए। यह देख करके वह बहुत खुश हुआ। इस तरह से उसने जल्दी जल्दी उस हथौड़े से अपने सारे काम निपटा लिए और उसके बाद वह जल्दी घर आ गया। इसी तरह वह डेली करता था। अब उस लोहार के पास जो भी काम रहता, उस हथौड़, जादुई हथौड़े के द्वारा उसके सारे काम बहुत जल्दी हो जाते थे। अब पहले की अपेक्षा वह लोहार थोड़ा अमीर हो गया था। एक दिन की बात है, उस गाँव के सरपंच उसके पास आए और यह कहने लगे कि हम लोगों को शहर जाने के लिए जंगल के रास्ते पर से जाना होता है और यह रास्ता बहुत दूर पड़ता है, जिसके कारण बहुत समय खर्च होता है। क्या जो बगल में पहाड़ पड़ता है, तुम अपने हथौड़े से उस पहाड़ को काट सकते हो, जिसके कारण सभी के लिए रास्ता छोटा हो जाएगा और लोग जल्दी बाज़ार पहुँच जाएँगे और वापस आ जाएँगे। यह सुन कर के वह कहता है कि हाँ ठीक है, मैं उस पहाड़ को काट दूँगा। उसके बाद उसने अपने हथौड़े के द्वारा पहाड़ को काटना शुरू किया। कम से कम हफ़्ते दस दिन में उसने पहाड़ को काट करके रास्ता बना दिया। अब उस रास्ते से लोगों को शहर जाने में बहुत आसानी होने लगी। यह देख करके गाँव के सारे लोग बहुत खुश हुए और राधे श्याम को शाबाशी देने लगे, क्योंकि अब सभी के लिए शहर जाने का रास्ता छोटा और आसान हो गया था। उसके बाद एक दिन राधे श्याम काम करने के लिए गया हुआ था। तब उसके मन में यह आया कि है तो ये जादुई हथौड़ा, लेकिन बहुत ज़्यादा जल्दी काम नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर यह जल्दी जल्दी काम करे तो मैं कुछ ज़्यादा अमीर बन जाऊँ। यह सोच करके लौटते वक्त राधे श्याम, लौटते वक्त वह लोहार अपने घर आने के बजाय सीधे जंगल में पहुँच गया।
और जंगल में जा करके उसने क्या देखा कि वही साधु महाराज उसी कुटिया में ध्यान लगाए बैठे हैं। जब साधु महाराज ने उस लोहार को देखा तो आने का कारण पूछा। तब वह लोहार उन साधु महाराज से कहने लगा कि महाराज जी, यह हथौड़ा है तो काम ठीक कर रहा, पर बहुत ज़्यादा काम नहीं कर रहा है कि मैं और भी जल्दी जल्दी काम करके थोड़ा और अमीर बन सकूँ। यह सुन करके साधु महाराज ने उस लोहार से यह कहा कि यह हथौड़ा ऐसा है, तुम जो भी बनाने के लिए सोच लोगे और इससे चोट करोगे तो तुरंत वह चीज़ बन जाएगी। इस तरह से तुम्हारे काम और आसान हो जाएँगे और भी कई तरह के तुम सामान बना सकते हो, जैसे बर्तन हैं, कई तरह के बर्तन हैं, हर एक चीज़ बना सकते हो। उसके बाद से राधे श्याम ने साधु महाराज के द्वारा बताए अनुसार उसी तरह करना शुरू किया। अब वह लोहार ज़्यादा बर्तन बनाने लगा, जिससे गांव के इतना बर्तन बना लेता था जिसके कारण गांव के लोग भी उस लोहार से बर्तन लेने के लिए आने लगे। अब वह व्यक्ति और भी ज़्यादा अमीर हो गया। और साथ साथ साधु महाराज जी ने उस लोहार से यह भी कहा था कि तुम कभी भी इस हथौड़े को गलत काम में कभी नहीं इस्तेमाल करना। दोस्तों, यह रही आज की कहानी। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हम अगर अपनी सच्ची लगन और अपने सच्चे मन से और समय के सच के सही उपयोग से अगर कुछ करना चाहें तो आसानी से हमारे सारे काम हो सकते हैं। पर जब तक हमारे में लगन नहीं होगी तब तक हम भी, हम कोई भी काम जल्दी से नहीं कर पाएंगे। इसलिए हिम्मत, हौसला और अपनी लगन को बनाए रखें, तभी हमारे काम सफल हो सकते हैं। दोस्तों, यह रही आज की कहानी। अब हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली कहानी में। तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।